नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं चेंप टीबी लाइब और मैं हूं लाल वियारी लाल वानी जयाओं उदोग मंत्राले के अदोगिक निती सम्मर्दन विभाग द्वारा हिंदी पकवारा का अंतिम दिन आयोजन किया गया जिसमें काव पाट कायोजन किया गया काव पाट में दरजनों पते भागयों ने भाग लिया जिसमें कर्णसा पर्थम पुरसकार सुहेल राजा दूतिय पुरसकार संभू सरन सिनहा और तितिय पुरसकार नियती अगरवाल को दिया गया इसके साथी साथी पांच संतावना पुरसकार भी दिया गया जिसमें पहला सरकार के राजवाहवी बाक दोआरा हर साल कैसे संथरों में हिंदी पकवारा का अधिन किया गया था इसी करम में जो है बाने जाने जिनके मन में है, सास्ते रूपी पेड़ पन पे उनके दर में है, जानना है मुझे, क्यों मिलता है मुझे बार बार जन, जानना है ब्रह्म मुझे, क्यों मिलता है बार बार जन, अब ब्रह्म उसको उतर देते हैं, अधोरी इच्छाएं, वासनाएं, कामनाएं, पुरा होने ह पाशू योनी में जन्द वासना ए मनुष्य जैसी तो मनुष्य जैसी तो तुम मानो रिष्टे घड़े की पहचान हो जैसे तुम कुछ बोलती नहीं तो ये किसकी आवाज सुनाई देती है मुझे मैं तुम्हें जब जानता ही नहीं तो ये कैसी डोरी है जो बांग गई है मुझे तुम से कुछ कहना था तुम्हें शायद थोड़ा रोना भी था बादरों का पटना नधियों का अपने स्तर से उपर बहना मानो दिल के बंद को तोड़ जिन्दगी में जब खुश्यों के लंहें आते फागुन के सतरंगी रंग में रंग जाता मन बर्बस लगती सुभर की बेला जैसे मदमाती मनमोहक और जंग्रिधों का उठता मन इस मदमाती मनमोहक बेला में कवी रिदें का उठता है सिंदूरी सहर की मादक्ता चंदलम्हों की ये नी रखता कुछ कह जाती मुझको हो जाता जब सिंदूरी शिंगार तब बीडा की सब्तरागिनी कुछ कह जाती मुझको कुछ कह जाती मुझको कर्रव व्याप्त इन कुझों पर हो जाता जब सिंदूरी शिंगार तब वीडा की सब तरागिली कुछ कह जाती मुझको धर्ले बाद कि चार दिन पहाडों पर बिताओ या पाँच दिन समंदर के लहरों में खो जाओ बस इस भाग की दौटी जिंदगी के कुछ चुटकी जैसे लब्ले ओफिस की इस भागा दौडी में कहा इतनी चुटिया है मेरे पास कि चार दिन मैं जहर्लों में बह जाओ या पांस दिन वादियों में गुणना हूँ बस इस तेज रखतार जिंदगी के कुछ चुटकी जैसे लब्ले घर के यूगी छोटे बड़े कामकाजों में कहा इतना वक्त है मेरे पास कि चार दिन बद्वीली पहारियों पर ठिट राओ इसी आपा धाबी में छट छट डट की जाती है यारों जेतों की मेडों पर उदास बैटे हैं उनका अभी अभिमान बाकी है पैरों के छालों से बैटा फूत असूप गया है किर्वी परवत साटल उदास वाभिमान बाकी है जेट की दूप में दे को जलाता है किसान सीथ की रात में कपकपाता है वो किसान आंधियों से करता वो अटखे लिया, बाड़ के कहर से लड़ता है वो किसांद। आखिर मैं भी एक बेटे की मा हूँ, बस अब सिखलाओंगी उसको वो सब जो मैं चाहूँ, मेरे बच्चे चल अब तुझको कुछ इस तन्य तराशू, तुझ में अपने सारे सपने मैं पूरे गढ़ डालू है, पर आथ तुझे जब मैंने हिल्थिल के हस्ते काया। जुट गये दोनों एक एक प्लास्टिक की पाइप लेकर, पकड़ा पकड़ी का लुफ उनोंने अर्से बाद लठाया। चुहे कर्ण बदाने, बागी सबी कर्चारियों को कमरे से बार बगाया। चढ़े जैसे ही कुर्सी पिड़के, कुर्सी का एक हाथ निकलाया। अब हाथ को लगाने और कुर्सी पदरवाने, जब हमने जी ए में फिल फोन गुमाया। जो लिखके दे दो एक नोट, वहां से बेर बही जवाबाय। भगा की चुहा जब वे वापस डेस्क पराय। एक्स्टेंशन बोड की एक्टार में दिये पहरू जाय। रास्ते में बोड देखकर थोड़ा हमपट जलाय। फिर भूती उठाकर देए फोल को घुमाय। जी ए ने फिर चार आगमी देए पॉरन भिजाय। बारा कीलों के लिए उन्होंने हमसे खुब नोट सजवाय। क्यारब नोट लिखने का सिलसला थोड़ा कता हुआ। हमने सुचा की वापस आके आप काम कर लेना चाहिए। तो चैर की सास लेके जब हम बैठे रे फैक्स लाइंग परिशान कर रही अब कैसे संभा लेगी। बदलवालों फोन लाइंग्स विचार फिर एक से आया। मायूस से हो गए सब के चैरे। थंडी सासे भर के फिर फोन को लगाया। इस बार पहले से ही बना लिया होट उन्हों ने ऐसा पाया। अब पर चलकर एक बहतर इंसां बना। खुश्टी मैं आखिर मैं भी एक बेटे की मा हूँ। बस अब सिखलाओंगी उसको वो सब जो मैं चाहूँ। मेरे बच्चे चलक तुझको कुछ इस तन्य तराशूं। तुझ में अपने सारे सपने मैं पूरे कर डाले। पर आथ तुझे जब मैंने खिल्थिल के हस्ते देखा। तुझको सिखलाते सिखलाते अब तुझसे मैंने सीखा। संघर्षों में जीते जीते क्या कुछ भूल गए हम। वो बश्वन की मिश्चल हसी, वो मिठे मिठे गम। सोच एक बड़ी सोच है। सोच सोच के सोच को सोचो, सोच एक बड़ी सोच है। सोच सोच के जो सोच न सका, तो सोचो वो कैसी सोच है। सूचने को सब को दिखार होता है लेकिन कोई इसको फॉलोग नहीं करता एक शब मैं मर गया नीन में सोते सोते जैसे मर जाता है जमीर लोगों का जीते जागते और जब पहुचा मैं एहीं आस्मा में बादनों के विशाल दर्बार में था खड़ा मैं लंबी कतार में देखा तो खुदा कर रहा था खुद इसान अपनी अदालक में खट हुआ इंतजार मेरा आई बारी मेरी और भूई मुगर्ण उझे आद बोजब की सुनकर ये एसला रह गया मैं पहुचर का रास्ते में एक सत्तर साल की बढ़िया माता मिली बड़े प्यार भरे निगाहों से मुझे देख रही थी मैंने भी आदरपुर्व कुछा माता आप पहां जा रही है माता रही उत्तर दिया कि बेटा मैं तो सत्तर साल से यहीं खड़ी हूँ लोग आते हैं मिल देखते हैं फिर चले आते हैं आज तक किसी ने मेरी सूर लेनी की नहीं सोचा मैं भी थक गई हूँ लगता है अब मेरा यहीं अंत्रो जाए गए उन्हां में आदरपुर्व कुछा कि माता आप ऐसा क्यों कह रही हो किसने आपका अपमान किया है माता ने कहा किसी ने मेरा सम्मान भी तो नहीं किया जिसकी हर शान निरानी जिसकी हर बात नियानी है सबी भासाओं से प्यारी हमें हिंदी हमारी है इसी में गाता हूँ अक्सर इसी में गुनगुनाता हूँ इसी में मन के भावा को मैं लिखता जाता हूँ यही वो भासा है जिसने मेरी खालत सुधारी है सबी भासाओं से प्यारी हमें हिंदी हमारी है बच्पन से लबो पर है इससे ही नाम मेरा राती मेरे जहन में इसका गी है वसीरा ये देवी है भासाओं की हर कोई इसका पुजारी है सभी भासाओं से प्यारी हमें हिंदी हमाली किसी और की जगर इसमें ली ही नहीं किसी और की तरफ इसमें देखी नहीं जिसे माने यहां सारे तुप खामोस रह गय पितामा द्रोपती के करुम टुकार को ठीटक ठीटक सा गय पितामा कहां गई वो रनभेरी जिसके गर्जन से कापता था अंबर कहां गई वो औजस्वानी जिसके प्रसफुटन से लाया था नंबर आज जरूरत थी उसी औज की जो एक साहस तुम दिखलाते तो एकक करके द्रोपती के प्रश्व पटल पर पूछ हो रही विश्व पटल पर पूछ हो रही जिसकी वो महान है और नहीं कोई और नहीं कोई देश वो मेरा कहलाता हिंदुस्तान है रिशी मुनियों की धरती है ये संस्कारों से पहचान है शू्नी की खोज करी है इसने इस जग में इतने जुद नहीं उतने सेड़े की ताकत है जो स्यहत आज काम भागन होग चीक्टे नगि में से लोग काफी पड़र समय है कोई ऐसा नहीं है जिसके घर में बिमारिया नहीं आती है खान पान की कमी से रोज बिमारी हो खान पान की कमी से रोज बिमारी हो खा ना खाओ समय पर रोग कभी ना हो रेलान रोग कभी ना हो रात को सोना जल्दी सुबह करो ना देर वरना कोई बिमार ही लेगा तुमको घेर देलाल हाथ खाने से पहले मूँ खाने के बाद निस धिन धोना सीख लो जीव रहे अबादर लाद मेहनत करना सीख लो रहे बिमारी दूर जीवन में आनंद लाल काया सुख भर पूर लाल काया सुख भर कूर त्रंदन करना छोर दो सीखो करना मार लालू सी दिन बिमारी हो जाएगा पापा को समझाती है घर के माहौल को पल में खुश्नुमा बना देती है घर के माहौल को पल में खुश्नुमा बना देती है उस तो बात है उनमें जो हर शक्स को हसा देती है करना देती है